बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम यूनिट नंबर 6.4 equation of continuity को डिस्कस करेंगे। तो equation of continuity को डिस्कस करने से पहले आइडियल फ्लूइड को डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि equation of continuity में हम जो है वो आइडियल फ्लूइड की बात करेंगे। तो आइडियल फ्लूइड्स क्या होते हैं? देखिए, आइडियल वो चीज़ होती है जो कि जो कि सिर्फ जो है हम लोग सपोज कर सकते हैं, रियलिटी नहीं होती। सही। तो हमारे पास यहाँ पर कुछ फंक्शन यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ आइडियल फ्लूइड्स के। That ideal fluid is non-viscous in which internal friction between the layers is neglected. Ideal fluids जो है वो नॉन विस्कस होता है, जिसके अंदर जिसके जो इंटरनल लेयर्स के दरमियान फ्रिक्शन नहीं होती। ऐसा कोई हमारे पास फ्लूइड नहीं है जिसके जो है वो नॉन विस्कस फ्लूइड हो। सही। तो ये हमने क्या किया, जस्ट सपोज किया हुआ, that is called the ideal fluid. हम यानी कि आइडियल कंडीशन सपोज करते हैं ना। इसी तरीके से ideal fluid is incompressible, that means density rho of the fluid at any point is same, यानी कि जो है वो फ्लूइड को आप कंप्रेस नहीं कर सकते। बेसिकली ऐसा नहीं है, फ्लूइड को आप कंप्रेस करवा सकते हैं। सही। तो ये भी हमारे पास जस्ट एक अजम्पशन है। तो आइडियल फ्लूइड के लिए हम ये कुछ अजम्पशन यहाँ पर करते हैं, कुछ डेरिवेशन फॉर्मूलाज के लिए, जैसे हम लोगों ने प्रोजेक्टाइल मोशन के लिए कुछ अजम्पशन दिए थे, इसी तरीके से हम लोग जो है वो equation of continuity के लिए भी आइडियल फ्लूइड्स को जो है वो कंसीडर करते हैं। फिर हमारे पास क्या था, motion of fluid is steady. Steady का मतलब ये है कि आपका जो है वो फ्लूइड जो है वो लैमिनर होगा। अभी हम लैमिनर को भी डिस्कस कर लेते हैं। और लास्ट हमारे पास क्या है, the motion of fluid is irrotational, यानी कि रोटेशनल नहीं होगा, एक स्ट्रेट लाइन के अंदर होगा। अब देखें, ये हमारे पास है स्टेडी फ्लो। ये जो लैमिनार आपको फ्लो नजर आ रहा है, that is called the steady flow के तमाम के तमाम फ्लूइड के जो पार्टिकल्स हैं वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। सही। जबकि टर्बुलेंट फ्लो इसका जो है वो ऑपोजिट होता है, जो कि रैंडमाइज होता है, यानी कि इसके अंदर आपके पास जो फ्लूइड के जो पार्टिकल्स हैं वो रैंडम डायरेक्शन के अंदर होते हैं। सही। तो हम कहते हैं कि हमारे पास जो आइडियल फ्लूइड है वो स्टेडी है। स्टेडी का मतलब ये है कि तमाम के तमाम पार्टिकल्स की जो डायरेक्शन है वो एक ही डायरेक्शन है, यानी कि तमाम के तमाम पार्टिकल्स जो है वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। इसी को हम लोग जो है वो लैमिनार फ्लो भी कह सकते हैं। तो लैमिनार फ्लो ये होता है कि जब आप सिंक को जो है, सिंक के लिए आ, में पानी को ओपन करते हैं तो वाटर डायरेक्टली जो है तमाम के तमाम जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में होते हैं। That is called the laminar और स्टेडी फ्लो। सही। अब हम चलते हैं equation of continuity के ऊपर। कंटिन्यूटी का मतलब क्या होता है? कंटिन्यूटी का मतलब ये होता है कि कोई भी आपके पास कोई रेट है या कोई भी चीज़ है वो कंटिन्यू, यानी कि उसकी स्टेट जो है वो कंटिन्यू है, चाहे वो मास की स्टेट है, यानी कि आप इनिशियल स्टेट को देख लें, फाइनल स्टेट को देख लें, मास आपका कंटिन्यू रहेगा। सही। इसी तरीके से अगर आप जो है वॉल्यूम को कंसीडर कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट का इनिशियल स्टेट का वॉल्यूम और फाइनल स्टेट का वॉल्यूम सेम रहेगा। सही। तो इसको हम लोग कहते हैं equation of continuity. Continuity का मतलब ये कि स्टेट कांस्टेंट रह रही है। सही। आप कुछ चेंजेस प्रोड्यूस करवा रहे हैं, लेकिन अगर आप जिन मतलब स्टेट्स को जो है वो कंसीडर करेंगे तो आपके पास जो है वो कंटिन्यूटी आपको नजर आएगी। तो यहाँ हम जो है बेसिकली फ्लूइड की कंटिन्यूटी की बात करते हैं कि हमारे पास जो फ्लूइड जो है उसकी कंटिन्यूटी किन फैक्टर्स पे डिपेंडेंट है, that is called the equation of continuity.
सही, यानी कि अगर हम लोग कुछ फैक्टर्स को ध्यान में रख लें तो हम लोग जो है वो फ्लूइड को कंटिन्यूसली फ्लो करवा सकते हैं। That is called the equation of continuity. तो हम लोग यहाँ पर कह रहे हैं फॉर एन आइडियल फ्लूइड, हम लोगों ने यहाँ पर एक आइडियल फ्लूइड कंसीडर किया हुआ है, जैसे मैंने आपको पीछे बताया ना, कुछ जो है वो अजम्पशन बताई हैं। The product of cross sectional area of the pipe and the fluid speed at any point along the pipe is constant. यानी कि आइडियल फ्लूइड के अंदर एरिया का जो आ, मतलब कि product of area and the speed of pipe, यानी कि ए एरिया को रिप्रेजेंट करेगा और वी जो है स्पीड को रिप्रेजेंट करेगा, ये हमारे पास किसके इक्वल हो जाएंगे, कांस्टेंट के इक्वल हो जाएंगे। ये हमारे पास क्या है, इसकी स्टेटमेंट है। सही, इसी स्टेटमेंट को हम लोग जो है वो डेरिवेशन के बाद जस्टिफाई भी करेंगे कि क्या, क्या ये इक्वेशन हमने बनाई है या नहीं बनाई है। और दूसरा हमारे पास क्या है, for an ideal fluid the rate of volume flow of the fluid is always remains constant. अब देखें तीनों की तीनों चीजें कांस्टेंट, देखें cross sectional area, speed and volume. मैं कह रहा हूं कि ये तीनों ही चीजें कांस्टेंट हैं। कांस्टेंट का मतलब ये है कि कंटिन्यूस चल रही है हर चीज, यानी कि किसी चीज में कमी नहीं आ रही है, किसी चीज में ज्यादती नहीं हो रही है, जो स्टेट इनिशियल थी वही स्टेट फाइनल आ रही है, यानी कि हर चीज जो है वो कंटिन्यूसली ट्रैवल कर रही है। That is called the equation of continuity. यानी कि अगर हमें जो है वो फ्लूइड को कंटिन्यूसली फ्लो करवाना है तो हमें किन किन फैक्टर्स की जो है इंपॉर्टेंस को देखना होगा। तो इसी के लिए हम लोग जो है equation of continuity को ड्राइव करते हैं। तो चलते हैं इक्वेशन की तरफ, एक्सप्रेशन ड्राइव करना स्टार्ट करते हैं। मैं कह रहा हूँ लेट के लेंगे जी मेरे पास एक पाइप है जिसके जो है वो दो एंड्स हैं, एक, एक एंड को मैंने जो है वो cross sectional area A one से रिप्रेजेंट किया हुआ है और दूसरा मेरे पास जो है वो क्रॉस सेक्शनल एरिया को मैंने ए टू से रिप्रेजेंट किया हुआ है। मैं कह रहा हूँ कि लेट के लें कि डेल टी टाइम के अंदर मेरे पास जो है आपका जो फ्लूइड है वो del x one distance cover कर जाता है और एक और टाइम इंटरवल मैंने लिया हुआ है जिसमें आपका जो फ्लूइड जो है वो डेल एक्स टू जो है वो डिस्टेंस को कवर कर लेता है। सही, तो ये जो डायग्राम आपको नजर आ रही है ना, इसी डायग्राम के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर वर्डिंग करूंगा। देखें, consider an ideal fluid flowing through the pipe of non cross sectional areas A one and A two as shown in figure. हमने एक पाइप लिया हुआ है जिसके दो एंड्स हैं, एक ए वन है, दूसरा क्या है ए टू है, और ये एक नॉन यूनिफॉर्म जो है वो पाइप है क्योंकि इसका ये वाला एंड बड़ा है, ये वाला एंड छोटा है। नजर आ रहा है आपको? सही। Let V one and V two be the velocities of the fluid at A one and A two. मैं कह रहा हूँ कि लेट करें कि ए वन के ऊपर मेरे पास जो वेलोसिटी है दैट इज वी वन और ए टू के ऊपर मेरे पास जो वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड है वो क्या है, वी टू है। रिस्पेक्टिवली, रिस्पेक्टिवली का मतलब कि वी वन के लिए ए वन और वी टू के लिए ए टू। सही, रिस्पेक्टिवली का मतलब ये होता है कि फर्स्ट वाला जो फैक्टर है वो फर्स्ट वाले जो है वो कंपोनेंट को रिप्रेजेंट करेगा और सेकंड वाला जो फैक्टर है वो सेकंड वाले कंपोनेंट को रिप्रेजेंट करेगा। आगे अब देखें, अब हम लोग जो है वो डेरिवेशन का स्टार्ट करते हैं। अब मैं कह रहा हूँ कि लेट कर लें कि ये आप, आपका इस वाली जो है मैं स्टेट को कंसीडर कर रहा हूँ। Distance travelled by fluid in very short interval of time del t when it flows through A one is, यानी कि अगर आपका जो है वो फ्लूइड ए वन से गुजरा है तो वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा डेल टी के अंदर। मैं कह रहा हूँ कि देखिए ये जो मेरे पास जो फैक्टर है ये यहाँ तक आपका फ्लूइड गुजरा है डेल टी टाइम के अंदर। सही, तो डिस्प्लेसमेंट हमारे पास क्या होती है, वी इंटू टी, राइट। तो मैं कह रहा हूँ कि ये हमारे पास जो है वो फर्स्ट फेस है, तो मैं कहता हूँ del x one equals to, ये हमारे पास वेलोसिटी है वी वन, तो वेलोसिटी को मैं थोड़ा सा बोल्ड लेटर और ये थोड़ा सा स्पेशल लेटर्स इस्तेमाल कर रहा हूँ, that is V one delta t, right.
तो अब जाहिर सी बात है यहाँ पर हमारे पास जो है वो थ्री डायमेंशन हैं, एरिया भी है और हमारे पास क्या है यहाँ पर आ, साथ साथ आपके पास जो है लेंथ भी गिवन है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये वॉल्यूम हो जाएगा। The volume of fluid flow through A one in del T is, देखिए एरिया हमारे पास थ्री डायमेंशन होता है ना, राइट, तो सॉरी वॉल्यूम हमारे पास थ्री डायमेंशन होता है, तो एरिया तो हमारे पास टू डायमेंशन गिवन है, that is cross section area, right. Height into length अगर आपको गिवन है तो विड्थ हमारे पास जो है वो sorry sorry height and width आपको गिवन है इसमें। देखिए ये हाइट है पाइप की, अगर आप एरिया को देख रहे हैं तो ये हाइट है और ये विड्थ है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, लेंथ हो जाएगा, यानी कि जो डेल एक्स है हमारे पास जो डिस्प्लेसमेंट है that is representing the length of the pipe. तो डेल वी वन क्या हो जाएगा, A one del X one, सही। तो ये वॉल्यूम बन जाएगा, थ्री डायमेंशन हो जाएगा ना, एरिया हमारे पास टू डायमेंशन हो गया और ये हमारे पास क्या लेंथ, तो length into width into height हमारे पास क्या बन जाएगा, वॉल्यूम बन जाएगा। अब ए वन तो अपनी जगह पे और डेल एक्स वन की आपने वैल्यू निकाली that is V one delta T, displacement के फॉर्म में से आपने निकाली ना, that is displacement equals to V into del V into T. तो हमारे पास जो है वो डेल वी वन क्या हो जाएगा, A one V one delta T. Similarly volume of fluid flow through A two in time del T is, ये ए टू है बेटा, सही। तो अब ए टू में भी वॉल्यूम हमारे पास सेम ही होगा क्योंकि हमारे पास इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है, हमने कहा था कि वॉल्यूम हमारे पास कांस्टेंट है, सो हमारे पास यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, वॉल्यूम वही हो जाएगा, that is A two del X two. अब यहाँ पर मैं इस वाले एरिया की बात करूँ और इस वाले डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, A two into del X two क्या हो जाएगा, V two into del T. इसी तरीके से सिमिलरली, इसी तरीके से देखें, सिमिलरली मैंने लिखा ना, यानी कि वॉल्यूम हमारे पास जो है वो इसी तरीके से क्या हो जाएगा, del V two that will be equals to A two V two into del T, सही। आगे चलते हैं। Now the mass of incompressible compressible fluid of density rho flowing through A one in del T is, देखें अगर मैं मास की बात करूंगा तो according to the formula of density, density क्या होता है, मास पर यूनिट वॉल्यूम। तो अगर मैं यहाँ से मास को एलिमिनेट करा लूँ तो ये क्या हो जाएगा, density into volume. Mass through area A one की बात मैं कर रहा हूँ, फिलहाल यहाँ की बात कर रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, del M one that will be equals to density तो कांस्टेंट है क्योंकि इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है ना, तो डेंसिटी कांस्टेंट है। हम लोगों ने जो है वो आइडियल फ्लूइड के अंदर बात की थी कि डेंसिटी कांस्टेंट है, तो डेंसिटी तो हमारे पास वही रहेगी, और ये क्या हो जाएगा, वॉल्यूम वन। वॉल्यूम वन की आप जो है वैल्यू निकाल चुके हैं, देखें ये रहा volume one A one V one delta T, तो ये क्या हो जाएगा, rho into A one V one delta T. Similarly इसी तरीके से क्योंकि मास भी हमारे पास कांस्टेंट है, मास को भी हमने कांस्टेंट, तो हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, similarly the mass flowing through A two is that is del M two equals to rho del V two that is rho, और वी टू के वैल्यू आप निकाल चुके हैं that is A two V two into delta T. तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, A two V two into delta T.
सही। तो in steady flow the total mass in tube is constant, यानी कि स्टेडी अगर फ्लो है तो जो मास आपका गुजर रहा है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। ये भी हमारे पास आइडियल फ्लूइड की जो है वो का, मतलब प्रॉपर्टी है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, del M one equals to del M two, ये सॉरी ये डेल एम टू है, दोनों को हम लोगों ने इक्वेट करवा दिया, that is rho A one V one delta T that will be equals to rho A two V two delta T. तो रो और डेल्टा टी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास क्या बन जाएगा, A one V one that will be equals to A two V two. और वी कैन से दैट, देखें हमारे हम कह सकते हैं कि product of area into volume that, uh, velocity that will be equals to constant. सही, तो यही स्टेटमेंट की थी हमने। देखें for an ideal fluid the product of cross section area of the pipe and, uh, and the fluid speed at any point, uh, is constant. तो हमारे पास देखें प्रोडक्ट बना है एरिया का और वेलोसिटी का, that will be equals to constant. सही, तो ये हमारे पास है equation of continuity. तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि above equation is known as equation of continuity. From above relation we can conclude that speed of fluid is inversely proportional to the cross sectional area of the pipe. देखें ये ए वी है ना, तो अगर मैं वी को वहां लेकर जाऊंगा तो ये एरिया के इनवर्स से रिलेटेड हो जाएगा। तो यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आ रही है कि जहाँ आपका एरिया ज़्यादा होगा वहाँ वेलोसिटी कम हो जाएगी, जहाँ एरिया कम होगा वहाँ पर वेलोसिटी ज़्यादा हो जाएगी। एक नॉर्मल छोटा सा प्रैक्टिकल मैं आपको बताता हूँ कि जब आपको वाटर को जो है आप, आपने जो है एक वाटर पाइप लिया हुआ है, सही है, तो आप वाटर पाइप को एक तरह से प्रेस करते हैं तो एरिया को कम कर देते हैं, तो जब एरिया को आप कम कर देते हैं तो वेलोसिटी इंक्रीज हो जाती है, यानी कि आपका जो वाटर का जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा हो जाता है। सही, तो यही हमारे पास इंपॉर्टेंट रिलेशन है that, uh, area of cross section is inversely proportional to the velocity of the fluid. ये हमारे पास बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा, जहां आपका एरिया कम हुआ वहां वेलोसिटी ज़्यादा हो जाएगी, जहां आपका एरिया ज़्यादा होगा वहां पर वेलोसिटी कम हो जाएगी। सही, अच्छा आगे चलते हैं। आगे हमारे पास क्या है, A V that will be equal to del V divided by delta T. सही, यहाँ हमारे पास जो प्रोडक्ट और, अ, हमारे, अ, वेलोसिटी है, एरिया और velocity that will be equal to del V upon delta T equal to, ये कैसे आया हमारे पास, यानी कि ए और वी का प्रोडक्ट जो है वो del V upon del T के इक्वल कैसे आया। देखें ए इंटू वेलोसिटी, वेलोसिटी हमारे पास क्या है, rate of change of distance ना, यानी कि स्पीड की बात कर लें तो rate of change of distance, तो A into del X, A into del X क्या बन जाएगा, वॉल्यूम बन जाएगा डिवाइडेड बाय डेल्टा टी। तो ए इंटू वी किसके इक्वल हो जाएगा, del V divided by delta T के इक्वल हो जाएगा। तो ये भी किसके इक्वल हो जाएगा, कांस्टेंट के इक्वल हो जाएगा। यानी कि above equation shows that the rate of volume flow is constant, यानी कि जितना वॉल्यूम आपको गुजर रहा है पाइप के अंदर से वो भी क्या है, कांस्टेंट है, क्योंकि ये ए वी के इक्वल है और ए वी कांस्टेंट है तो रेट ऑफ वॉल्यूम फ्लो भी क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा।
सही। तो वॉल्यूम फ्लो रेट के बारे में हम क्या कह रहे हैं, the volume of an incompressible fluid passing through at, uh, any point in unit time through a pipe of uni-, non-uniform cross section is constant in the steady flow. Incompressible fluid में हमने कहा था कि वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है, तो यहाँ पर हमारे पास जो है इसी स्टेटमेंट से ये भी प्रूव हो रहा है कि हमारे पास रेट ऑफ वॉल्यूम फ्लो भी क्या है, कांस्टेंट है। ये वॉल्यूम फ्लो कैसा आएगा, देखें यहाँ पर मैं बता चुका हूँ। वेलोसिटी के rate of change of displacement A into del x, यानी कि एरिया इंटू लेंथ जो है आपके पास क्या बन जाएगी, वॉल्यूम बन जाएगा। तो rate of, uh, volume, rate of flow of volume भी हमारे पास क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। सही, आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, rate of, uh, flow of mass. We know that A V equals to del V divided by delta T, ये भी हम लोगों ने बनाया, देखिए यहाँ पर ये रहा A V equals to del V divided by delta T. तो हम कह रहे हैं कि जी वॉल्यूम की अगर हम लोग डेफिनेशन की बात करें तो वॉल्यूम हमारे पास क्या होता है, अगर डेंसिटी की डेफिनेशन से निकाल रहे हैं तो डेंसिटी क्या होती है, मास पर यूनिट वॉल्यूम। अगर हम वॉल्यूम निकालें तो क्या हो जाएगा, मास पर डेंसिटी। सही, तो यहाँ पर मैं वॉल्यूम की वैल्यू को पुट कर दूं, that is del M divided by density into del T multiply हो जाएगा, राइट। डेंसिटी को वहां शिफ्ट कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, A into V into P that will be equal to del M divided by delta T. तो ए वी तो ऑलरेडी कांस्टेंट था, product of mass and, uh, sorry product of area and velocity तो कांस्टेंट है, और डेंसिटी हमारे पास वैसे भी इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए कांस्टेंट है, तो ये भी फैक्टर हमारे पास क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। दैट मीन्स कि rate of flow of mass भी हमारे पास पाइप के अंदर जो है वो क्या है, कांस्टेंट है। Above relation shows that the rate of flow of mass of incompressible fluid will be constant. This result express the law of conservation of mass in fluid dynamics, यानी कि मास आपका जो है वो कंजर्व रहेगा इनिशियल स्टेट के अंदर भी और फाइनल स्टेट के अंदर। देखें आपको ये नजर आ रहा है कि टाइम इंटरवल के अंदर जो मास आपका फ्लो आउट होगा वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। That is called the equation of continuity. Equation of continuity हमें जो है वो तीन रिजल्ट्स प्रोवाइड कर रहा है, that area is inversely proportional to the velocity of the fluid. जहां पर एरिया ज्यादा होगा वहां पर वेलोसिटी कम हो जाएगी, जहां पर एरिया कम हो जाएगा वहां पर वेलोसिटी बढ़ जाएगी। दूसरी बात क्या है कि आइडियल फ्लूइड के लिए रेट ऑफ, अ, जो है वॉल्यूम फ्लो कांस्टेंट रहेगा। तीसरी बात क्या है कि आइडियल फ्लूइड के लिए rate of, uh, flow of mass भी हमारे पास क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। That is called the equation of continuity. मैंने आपको क्या बताया था कि equation of continuity में हम ये देखेंगे कि हमारे पास जो है वो कंटिन्यूटी इन फ्लूइड कैसे आ सकती है। तो ये तीन फैक्टर्स हैं जिससे हमारे पास जो है वो, अ, इक्वेशन मतलब फ्लूइड के अंदर जो है वो कंटिन्यूटी हम लोग जो है वो जनरेट करवा सकते हैं। सही, तो ये है हमारे पास, अ, यूनिट नंबर 6.4 equation of continuity. अगर बेटा आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चन है या कुछ चीज़ समझ नहीं आई हो तो आप मुझे जो है क्वेश्चन कर सकते हैं, चलो मैं उसका आंसर कर दूंगा। और हमारा जो है चैप्टर 6 के यही चार टॉपिक्स इंक्लूडेड हैं। अब इंशाल्लाह हम लोग जो है असाइनमेंट्स एंड न्यूमेरिकल्स के ऊपर चलेंगे और फिर इंशाल्लाह हम लोग जो है वो आगे चलेंगे। सही, तो thank you very much and अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा बेटा। सही, अल्लाह हाफिज़।